पूर चीज़ इदावा करता जाओं इंडिया के अंदर सेकंड सिलिकोन वैली बनने जा रही है पहले आपको पता गुरगाओं के अंदर मुझूद है दूसरे नंबर पर वह एमदाबाद गुजरात के अंदर सिलिकोन वैली बनाने जा रहे हैं मैंने यह जब नियू सुनी त पाकिस्तानी अवाम या पाकिस्तान इन जनरल देखें तो अभी भी यही सोच है कि इस पर इतना कोई इन्वेस्ट करेंगे या कुछ करेंगे उसका कोई फाइदा निया कोई रिटरंड नहीं है लेकिन आप यह चीज़ देखें कि इंडिया ने जब शुरू किया वहां पे 90's के टाइम है अब वहां पे Amazon है वहां पे Google के Head Offices है वहां पे Amazon का Head Office है वहां पे PayPal है वहां सारी जो नही टिकनोलोजी जो चीज़ अमेरिका में आ रही है ना वही चीज़ डिरेक्ली इंडिया में भी आ रही है यह सिलिकॉन वैली वहां पे होने का वहां पे Headquarters होने का यही कि जो भी नियू टेकनोलोजी आती है वह डिरेक्ट यूए से से इंडिया में भी जाती है तो उनको भी वह फीचर मिलते हैं और हमें देखे हम अभी तक ना PayPal हमें मिल रहा है उसके उसके मुकाबले में कोई चीज़ निकालते हैं लेकिन वर्ट कापी किन नेवर बी अस अवेलेबल है वहां पर उन्होंने और दूसरा वह जो नोट वाली करंसी है उसको डिजिटल करेंसी से रिप्लेस करें कि फोन के ऊपर से आप पेमेंट कर सकते हैं डिरेक्टली किसी भी जगह पर कैसे देखते हो यार कि एक सिलिकोन वैली बनेगा वहां पर बिलियून और इसके बाइर से इंवेस्मेंट आएंगी वहां पर और जिस जितनी जितनी इंवेस्मेंट आती जाएगी इंडिया की वर्थ पढ़ती जाएगी वहां पर आप देखो कि उनकी जीडिपी में बहुत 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 बड़ा एहम किरदार अधा होगा और क्या पाकिस् किस साल बाद कहां चले गए हैं वो हम कितना टाइम लगेगा इंडिया के बराबर आने में यार इंडिया के अभी आप देखें उनका बिलियंस में उनके पास सब रिजर्व वो उनकी एकॉनमी जो है अभी फिलाल आप में जा रही है अधा पाकिस्तानी हम उनको बुरा भला क हैं उनमें फॉल्स निकाले ठीक है लेकिन आप अगर डेटा को देखे ना तो अभी फिलहाल पाकिस्तान लैग भी हैंड कर रहे हो चांद पे पहुंच गया अभी तक हम यहां पे सबजियों के भाव पे लड़ाई कर रहे होते हैं के तमाटर बढ़ गये ये बढ़ गये त तो पाकिस्तान अगर अभी भी इन्वेस्ट करे ना तो काफी इस तरह की हिस्टोरिकल जैसे इंडिया ने नाइंटीज में किया स्थाउट कोरिया जब इंडिपेंडन्ट हुआ था आई-म-फ के बाद उन्होंने भी लोन लिये थे वो उनकी एकॉनमी भी तबाह हुई थी उन्होंने भी अपनी इन्वेस्टमेंट फिर आई-टी सेक्टर में की और ये इंटर्टेन्मेंट सेक्टर में की उनकी अब इंप्रूव्मेंट आई एक दो साल बाद नहीं आती अगर अभी पाकिस्तान गोर करता है इस एक फील्ड की तरफ अभी भी काफी आई-टी आफ तेन सो बिलियन डॉलर्स वो कमा रहे हैं भाई अगर हम दस बिलियन डॉलर बे कमा रहे तो आटे में नमक के बराबर भी नहीं है ऐसा ही है यहां पर जो कंपनीज हैं भी सही ना वो प्राइवेटली ओंड है कोई गौर्मेंट का ना उनको जादा सबसिडी जाती है ना उन चले जाएंगे क्योंगे यहां पर कोई सपोर्ट नहीं है दुबए भी इंडियन गेर रखिए पूरी के पूरी वहां पर आप तीन लेंग्विजिस देखो कि सबसे पहले तो अर्भी दूसरे नंबर पर इंगलिश तीसरे नंबर पर हिंदी वहां पर हिंदी में भी लोग हैं उनको बुरा बलक हैं लेकिन 2010 से पहले और 2010 के बाद उनके जब आने के बाद देखा जाए ना तो 2013 के बाद उन्होंने अमेरिका को नो कहना सीखा इंडिया की उससे पहले कोई पहचान मतलब कोई उसको इतनी इज़त नहीं देता था जो उनका आने के बाद अगरी करू बुश्चिनरा इंडिया को कहा है कि बाद जी६एशाओ का जी हजूरी हो रही है तो क्या एक पोलिडियशन कितना को और यहम करदार अदा करता है मुलक की डिवैलोमेंट कि आप यह देखें कि पाकिस्तान जो है ना वो सेकेंड पहले इंडिया और पाकिस्तान दोनों सेक किसी की साइड नहीं लूँगा पॉलिटिक्स एक दफा ठीक हो उसके बाद वो अपने इंवेस्टमेंट जहां पे मुल्क की तरक्की के लिए वो करना जाते हैं वो उस रहा में चलें जैसे इंडिया ने मौदी आया उसने तरक्की के लिए उसने का आईटी सेक्टर में इंप स्ट्रक्शर देखना आप मेरी वीडियो देखना पिछली उसके अंदर मैंने लोगों को दिखाई गए इंडिया की मुंबई सिटी कोई मानी ने रहा कोई कह रहा यूरॉप को कह रहा लंडन को कह रहा क्या उन्होंने इतना कू इसको अपग्रेड कर दिया अपनी पूरी क पूरी इंडिया का नक्षई ही चेंज कर दिया हुआ कैसे देखते हूँ आपकी इंफरस्ट्रक्चर किसी भी मुलक के लिए कितना जुरूरी है क्या इंफरस्र्क्चर अच्छा हो तो टूरेस्ट डिरेक्ट होते हैं औरहें अगर हिनको GS brands such as Google कि मिल्डे में समझ एक वहां के लोग ईत्राभी कर रहे है तो थोड़ा सा उनको हेल्प आउट करें तो वह से ज्यादा तरहिक कर सकते। इंडिया नहीं किया मोदी ने वहां की आप्ण बजुपा परको लेकिन उसका आज तक हमें ना जिकर पटा-चले ना पता जले नहीं मुझे बस्य पता यहां पर यह तक निपता यहां पर अब उसके काम कर रहे हैं मुझे पताओ कि सबसे पहला तो पूरी दुनिया से नासा ने अप्रिशेट किया उसके बाद आप देखेंगे यॉरप ने अप्रिशेट किया दुनिया से इंवस्मेंट आ रही है आप देखो कि हमारा इस इंसी क्या कर रही है और टेकनोलोजी में हम कितना को लैक करेंगे अगर आज हमारा भी कोई शडल जाता है चांद पर तो क्या वर्थ होगी हमारी यह देखें एस पाकिस्तानी ना हम जब इंडिया चांद पर गिया है तो हम यह देखते हैं कि वह वहां पे कायब हो गया उनकी टेकनोलोजी गुम हो ग उन्होंने कोशिच कि उनका नाम आया और अब पता चल रहें कि वह इतने हैं कि चांद तक पहुंच सकते हैं तो अब उनकोई कोई इंवेस्टर अगर होगा जिसके बिलियंस ओव डॉलर्स होंगे वह अगर पाकिस्तान और इंडिया को देखेगा एक कंट्री जिसमें बरा यहां पे जादा तर अपनी जेब बरने में और वो सारा सेंटिमेंट रहता है तो मुल्क की तरकी भाड में चली जाती है pardon my language लेकिन जो politician मुल्क के लिए अगर यहां पे भी करना शुरू करने अभी से शुरू करने तो I don't think within a decade I think हम इतनी तरकी कर सकते हैं कि IMF से निकल जाएं और अच्छा एक अच्छा infrastructure बिल्ड कर सकते हैं बड़ाई अच्छा लगा गाई साब लोगों से इन से बात करके हमारी conversation कैसे लगी comment box में अपनी राइज जरूर दें इसे के साथ मुझे ते जदद मिलते से मिसेटर के नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपिस्वाइस हो ने अस्वालेकुम असलाव कैसे हैं आप बहुत अच्छे नाम आपका महमद फैसल क्या करते हैं हम जोब करते हैं जबर्दस क्या जोब करते हैं हम होजरी की जोब करते हैं जबर्दस हो गया क्या लगता है आईटी के लिया से पावर के लिया से पैसे के लिया से कौन सा मुलक ज्ığımız मजबवोगाने इंडिया फिर पाकिस्तान पाकिस्तान आप बता करक्किस्तान से फिल्ड के अंदर पाकिस्तान इंडिया से जादब है कोई चीज में रिश्वत रिश्वत लेने में मतलब अगर कोई हमारी उनके साथ मुकापलाक किसी भी सेक्टर के अंदर हो जैसे हम उनसे सकते हैं नहीं सिर्फ बादरी से सकते हैं यह हम शाद हैं हाज़ों समयारी वह ranch इसमरी ज़ला है लड़ने में लड़ने में समय हबioned praособ Amore a हम प्वजब कर सकते हम मारे मुलक के फॉच का बाद्र मुकाबला नहीं कर सकता हम ऐहां पर बात कर रहे हैं अच्छ लेशनलोजी में आईटी इंड्रस्ट्री की बात कर रहे हैं क्या हम आइटी इंडिस्ट्री में टेकनोलोजी में मुकाबला कर पाएंगी तो नहीं कर पाएंगी तो इसके अंदर टोटली आइटी हब बनाए जाएगा उसको उसके अंदर टेकनोलोजी की सारी चीज़े लगेंगी दुनिया की बड़ी-बड़ी कंपनी इसके अंदर इंवेस्मेंट करेंगी पैसा लगाएंगे अपना जिस तरह से आप किसी फैक्टरी में काम करते इस तरह बड़ी-बड़ी कंपनी वहां पर आगए फैक्ट्रियां लगाएंगी अपनी आईटी के रिलेटिट समय वहां पर आईटी का काम होगा क्या इस तरह क कोई कंपनी पाकिस्तान के अंदर है पाकिस्तान में भी है कौन सी आपने नाम बताना हमारी ओडियंस को काफी बहुत ज्यादा इदर भी काफी है इंडिस्ट्री हमारे पास काफी है नाम तो नहीं याद वैसे हैं आपको पता है तो फिर हमारे पास आईटी इंडिस्ट्री कि मैं आपको पता हूं सिर्फ एक ही है जो के अलफा करीम के नाम से जो कैंची फाटक के उपर है सिर्फ एक ही है उसके अलावा पूरे पाकिस्तान के अंदर एक भी आइटी अप नहीं पाए जाता सिलिकॉन वैली तो दूर की बात है तो क्या इस तरह मुकाबला कर पाएंगे यह नहीं आपको एक और चीज़ बताता हूं उनके पास आपको पता फॉर ट्रिलियन डॉलर्स की कुणमी है फो ट्रिलियन डॉलर्स पता कितने होते हैं बदा इतने होते हैं कि आप पूरी जिंद्धी भी बिदर दस बंदी विलाग जाए तो खतम नहीं होंगे आपके लि पता कितने हैं जी बताये हमारे पास हमारे फास प्रफश म् governments फूर्टी थोड़ा इजूकेट करने का में सबस्क्राइब करकर करेंका करके देखी है कि हम क्या कर रहे हुआ या फिर पिरो पाईंगे अक किया करेंगे पर आप ने यूट्यूब पर जाके देखना कर मुश們 है तो कैसे हो नहीं है और है जोब करें इंजीनिर इन्जीनिर समाइंचा पूजूद है बात करने का आपसे बहुत है कि आपको Silicon Valley के बारे में information है नो इतना हास idea नहीं है पता ही नहीं है Silicon Valley क्या होती है हम लोग अभी ट्रेनी इंजीनियर है अच्छा ट्रेनिंग इंजीनियर और फिर भी तो यह भी फिल्ड कहीं न कहीं इंजीनियरिंग के साथ भी related है Silicon Valley का परपस पता क्या है यह सिलिकॉन वैली तो अमेरिका के अंदर मुझूद है जो के आइटी हमानी जाती है जिसके अंदर गुगल आमाजोन यूट्यूब यह जितनी भी कंपनी से आइटी कंपनी वहां पर होती है समझागी है इंडिया के अंदर एक है अलड़ी सिलिकॉन वैली आप दूसरी बननी जा रही है एंदाबाद के अंदर बनने जा रही है और उसने जब वह बनने से पहले बहुत सारे बड़ी-बड़ी इंडिस्ट्री बड़ी-बड़ी आइटी के कंपनीस नहीं कहा कि आप उन्हें बनाएं हम उसके अंदर आकर इंवस्मेंट इसकी वर्थ बिलियन ऑफ डॉलर्स है बिलियन ऑफ डॉलर्स वर्थ है इसकी ओल पे एक अल्रेडी वहां पर बैंगलोरु के अंदर उनका आइटी हाँ आप कहा जाता है वहां पर सेलिकॉन वैली मौजूद है आप एहमदाबाद के अंदर बनेगी पूरी दुनिया के सब्सक्राइब करते हैं के आने वाला फ्यूचर जह वह आईटी का है वह आने वाला फ्यूचर ही टोटली आईटी के ऊपर क्लाइबल करेंगा हर एक चीज क्या जिस तरह से आईटी के अंदर दुनिया गोर कर रही है इंडिया ने नाइंटी के अंदर आटी को अपना मतलब के किताबों के अंदर पढ़ाना शुरू कर दिया था बच्चों को एजुकेट करना शुरू कर दिया था आज उनका काम कर रहा है इवन के देखा जाए पूरी दुनिया में अगर सब्सक्राइब चैनल है तो इंडिया का है और इंडिया आइटी के लावल से बहुत आगे चला गया बहुत आगे आप ने लास्ट नम देखा होगा कि उन्होंने हलापे भी अपना जोगा पर पाकिस्तान ने कि हमारे नसले नहीं तबाह हो जाती तब तक हम ने जंग ही करनी नहीं जंग तो हल नहीं है और हम उसके करते हैं तो यसे थ्षूदवाशा तो फिर थोड़ा मजबूत हो जाएगा लेकं वही वसला आगा है निकर हम यह मसला सौल करेंगे तो जो बाइर के मुल्क अंट्री जैसा अमेरिका बगारा देख ले उनके जो असला बगारा पता है वो बनामद का देते हैं तो फिर उनका काम नहीं चलेगा ना तो वही नवा लोग ऐसी सोच रखते हैं तो जाहरवात हैं इंडिया में से भी कुछ ऐसी सोच रखते हैं ज्यादा दर लोग जो हैं वह असल में हमारे जो 90 के हमारी इनके साथ जो मसले मसाहिल हुए उनके जेहन से वही नहीं अभी तक निकल पाई तो यह है कि मेरा निख्याल के इन गाडियां भी आती इंडिया दुनिया का सबसे बड़ा मुबैल इंडिस्ट्री का आटो मुबैल इंडिस्ट्री का एक्सपोर्टर है अगर उनके साथ रिलेशन अच्छे होते तो आपको नहीं लगता जो गाडिया में 35 लाग जिर मिल रही है वहीं गाडिया से में बन रही है और मुलक सी यूज़ करेंगे इंडिया में जो हैंने इंडिया में प्लांट लगए हर गाड़ी के आपने देखा लास्टाम रिसरच जो उन्होंने आईफून का प्लान लगा ठीक है अगर वह प्लांट पाक्सा में लगता तो में एक डिलाक को मिल जाना था फाइदा होता है लेकर यह हमारा मुलक में वह टेक्स मांगते हैं वह कह रहे ते बिलक्म फरी आप लगाएं आगे क्योंकि उनके मुलक वाइदा होगा ठीक है तो यहीं हमारे अहलात रहे ना हमारे पास Google का एड़ ऑफिस हमारे पास मुझूद है ना हमारे यूट्यूब क की तरफ नहीं लेके जाएंगे दमाग अपग्रेड नहीं करेंगे तो लगता है कि पाकिस्तान मज़ीद सर्वाइफ कर पाएगा इन्हीं अलात के अंदर सिर्फ हमने चावल बेई दिया बाहर एक्सपोर्ट कर दिया गंदूं बेई दिया कब तक करते रहेंगे नहीं अगर चावल से ठीक है बहुत एक अलग आजाती है अगर हम अपने मुलक को ग्रोध मतलब कहने का परपस है कि जिस तरह से दुनिया आइटी को एक्सपोर्ट करके बिलियन कमाती है अगर हम यहाँ पर पूरा पाकिस्तान के चावल भी बाहर बेई दे तो हम सो डॉलर नहीं कमा सक अगर हम आइटी को थोड़ी तो तो हम बहुत आगे चले जाते हैं लेकान होगा भूध में देलो यह वैल्यो देने लग बंगलादेश ने अपने शूपर कार भी बना लिए भाई तो पाकिस्तान अभी सब्सक्राइब करें लोग इसाब से हम लोग बहुत ज्यादा पीछे हैं क्योंकि हम लोग इन चीजों में पर्सनली तोर पर जो हमारे मुल्क के मसले मसाइल हम लोग उसमें आगे बढ़ना ही नहीं चाहरें तो वह बढ़ेंगे लोग ऐसी कि अपनी सोच को अपग्रेड करें बिल्कुल प्रोफेशनल होके सोचें ठीक है एक साइड पर जो पर्सनली चीज़ें थी वो एक साइड पर कर देंगे तो फिर हम भी कुछ आईटी की तरफ जाना स्टाइब